नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है GBC ब्रिकी में दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं अप्छुकमार की अपकोमिंग फिल्म आतरंगी रे के बॉक्स अपिस प्रडिक्शन के बारे में और वहीं आप लोग बताएंगे कि अतरंगी रे अपने पहले दिन बॉक्स अपिस पर यानि की ओटटी पर कितने प्रसंट के ओकेपेंसी दिखा रही है और साथी साथ ये फिल्म अपने पहले दिन कितने व्यू हासिल कर रही है और ओडियंस अक्षी कुमार के हर फिल्में देखना पसंद भी करती है दोस्तों आप लोग बताएंगे चले कि अभी हाली में अतरंगी रे का एक धमाकेदार और जोड़दा ट्रेलर निकाला गया था जिसे ओडियंस ने बहुत अच्छा खासा प्यार दिया और साथी साथ इस फिल्म के गाने भी रिलिस किये गे थे और सारे ही गाने को जो कि बहुत अच्छा खासा रिस्पोंस मिला और ओडियंस बहुत अच्छे से प्यार भी दे रही है आप लोग बताजे चले कि अतरंगी रे को निर्देश किया है आनंद एल राय ने जिlorहाँ दोस्तो आप लोग बताजे चले कि अक्षे कुमार के उपकमिंग फिल्म अतरंगी रे जो की एक रॉमेंटिक ड्रामा फिल्म है रिलिस देट की बात करें अतरंगी रे मुवी की ता आप लोगो बताई चले कि आप लोगो को यह फिल्म जो की 24 दिसंबर 2021 के दिन मिलने वाली है सिनेमा घरों में ना रिलिस होकर यह फिल्म ओट टी प्लेटफॉर्म पे रिलिस होगी वही दोस्तों आप लोगो बताई चले कि अतरंगी रे याने कि अक्षे कुमार की फिल्म अतरंगी में आप लोगो को कोन को नजर आने वाले हैं तो आप लोगो को अतरंगी रे में नजर आने वाले हैं धनूस अक्षे कुमार और वही सारा आली खान भी इस फिल्म में आप ल बना हुआ है यह अपने पहले दिन कम से कम 50-60 million view हासिल कर रही है जी हाँ दोस्तों 50-60 million view यह OTT platform पे हासिल कर रही है दोस्तों आप लोग क्या लगता है अतरंगी रे मूवी अपने OTT platform पे यानि कि डिजनी प्लस होटी स्टार पे कितने view हासिल करेगी और साथी साथ अक्षिक अक्षिकुमार की यह फिल्म आतरंगी रे डिजनी प्लस होटी स्टार पे कितने करोड रुपे कर सकती है आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके चरूब और दोस्तों आप लोग अक्षिकुमार के डाई हाट फेन है तो हमारे और आपके चनल जीवी से ब्रेकिंग को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरू हीट करें ताकि हमारी यसी लेटेस्ट अपडेट बॉल्लीवूट बॉक्स ओपिस और वहीं OTT प्लेटफॉर्म की जानतारी आप लोगों को मिलती रहे सब से पहले धन्यवाद जेहिंग जे भारात